सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए। Hello and welcome to Loveneesh sir की class. आज की शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की ये worksheet वर्कशीट नंबर 47 जो कि class सिक्स टू एट के स्टूडेंट्स के लिए है, ये ली गई है सामाजिक विज्ञान विषय से। और इसमें हम जिसके बारे में समझेंगे वो विषय है संसद। जानते हो ना संसद? तुमने टीवी में तो कई बार देखा होगा कि सामने अध्यक्ष महोदय बैठे होते हैं बड़ी सी कुर्सी पर और उनके सामने बहुत सारे नेताजी आपस में बहस कर रहे होते हैं। तो चलो आज मैं तुम्हें संसद के ही टूर पे ले चलता हूँ, जहाँ आपको दिखाऊंगा कि संसद होती क्या है, संसद के अंदर क्या होता है। तो चलिए समझते हैं मेरे साथ। भारत में कानून बनाने की सर्वोच्च संस्था भारतीय संसद है, यानी भारतीय संसद कानून बनाने की सबसे टॉप मोस्ट इंस्टीट्यूशन है। भारतीय संसद के तीन अंग राष्ट्रपति, loksabha और rajyasabha हैं, यानी संसद इन तीनों को मिलकर बनती है, राष्ट्रपति, loksabha और rajyasabha को। राष्ट्रपति का चुनाव loksabha, rajyasabha और राज्य विधानमंडलों के निर्वाचित सदस्य करते हैं, यानी हम राष्ट्रपति का चुनाव नहीं करते भारत में। भारत में राष्ट्रपति का चुनाव वो लोग करते हैं जिन्हें हम चुनते हैं, यानी loksabha के मेंबर्स, rajyasabha के मेंबर्स और जितनी राज्य की विधानसभाएं हैं उनके मेंबर्स। थोड़ा सा नीचे की ओर और चलते हैं, वहाँ पर एक फ्लो चार्ट बना हुआ है जिसमें संसद को बहुत अच्छी तरह से समझाया गया है। तो सबसे पहले लिखा है संसद के सदन, और संसद के दो सदन होते हैं, यानी दो हाउसेज होते हैं। एक को कहते हैं loksabha यानी निम्न सदन और एक को कहते हैं rajyasabha यानी उच्च सदन। तो चलो पहले loksabha के बारे में जानते हैं कि loksabha को हम निचला सदन या निम्न सदन भी कहते हैं और इसके कुल सदस्यों की संख्या होती है 545, यानी 545 सीटें या मेंबर्स loksabha में चुने जाते हैं। लेकिन लेकिन 545 में से 543 सदस्य ही जनता के द्वारा चुने जाते हैं, जबकि दो सदस्य आंग्ल भारतीय समुदाय के होते हैं जिन्हें राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है, यानी कि राष्ट्रपति द्वारा चुना जाता है। फिर बात करते हैं rajyasabha की, जिसे उच्च सदन भी कहा जाता है। इसके कुल सदस्यों की संख्या होती है 250, यानी इसमें 250 सदस्य चुने जाते हैं। लेकिन इन 250 सदस्यों में से 238 लोगों का चुनाव राज्यों के विधानमंडल के चुने हुए प्रतिनिधियों के द्वारा होता है और 12 सदस्यों को राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है या चुना जाता है। तो चलो अब चलते हैं अपने प्रश्नोत्तर की ओर।
यहाँ पर पहला प्रश्न दिया गया है कि अपने loksabha क्षेत्र और सांसद का नाम पता करके लिखिए। आप जिस loksabha क्षेत्र में रहते होंगे उसका नाम और उसके सांसद का नाम लिखेंगे। मैंने उदाहरण के तौर पर पूर्वी दिल्ली loksabha क्षेत्र के बारे में लिखा है। loksabha क्षेत्र पूर्वी दिल्ली और सांसद का नाम है श्री गौतम गंभीर। अब दूसरा प्रश्न है कि पता लगाइए कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के कितने सांसद loksabha में हैं एवं कितने सांसद rajyasabha में हैं, उन सभी का नाम भी लिखिए। तो इसका उत्तर है loksabha में दिल्ली से सात सदस्य हैं और इन सदस्यों के नाम हैं चांदनी चौक चुनाव सभा क्षेत्र से डॉक्टर हर्षवर्धन, पूर्वी दिल्ली चुनाव क्षेत्र से श्री गौतम गंभीर, नई दिल्ली loksabha क्षेत्र से श्रीमती मीनाक्षी लेखी, उत्तर पूर्वी दिल्ली से श्री मनोज कुमार तिवारी, उत्तर पश्चिम दिल्ली से श्री हंसराज हंस, दक्षिणी दिल्ली से श्री रमेश बिधूड़ी और पश्चिमी दिल्ली से श्री प्रवेश साहिब सिंह वर्मा। और rajyasabha में दिल्ली से तीन सदस्य हैं जिनका नाम है श्री नारायण दास गुप्ता, श्री सुशील कुमार गुप्ता और श्री संजय सिंह। ये तीनों rajyasabha के सांसद हैं। हैं प्रश्न नंबर तीन पर, राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्यों को loksabha एवं rajyasabha के लिए मनोनीत किया जा सकता है? उत्तर है loksabha में दो सदस्य जो आंग्ल भारतीय समुदाय के होते हैं और rajyasabha में बारह सदस्य राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए जा सकते हैं। चलते हैं अपने आखिरी प्रश्न पर, पता लगाइए कि भारत में राष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है। राष्ट्रपति का चुनाव loksabha, rajyasabha और राज्य विधानमंडल के निर्वाचित सदस्य करते हैं। तो ये थी आज की वर्कशीट। तो मेरे इस तरह समझाने से अगर आपको थोड़ा सा भी समझ में आता हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर कीजिए। मेरे साथ इसी तरह खेल-खेल में वर्कशीट को समझते जाइए और ध्यान व मन लगाकर पढ़ते रहिए। धन्यवाद।